कि प्रान प्रतिष्ठा महुत सो में प्रधारने के पूरूव प्रधान मंत्री जी ने कठोर वरत रखा जितना कठोर वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर वरता चरण उन्हों ने किया मेरे पुराना उनसे परिचे है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे अयोज्या में रामलला आये अयोज्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर तो अयोज्या में कलह हुआ अयोज्या उस पुरी का नाम है जिसमें कोई द्वंद्व नहीं जिसमें कोई कलह नहीं जिसमें कोई दिविधा नहीं वो हुआ चौदा अवर्ष वर्वास में कहे वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्न दिवस देख रहे उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्तरबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदाइन्या हरण होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परन्तु उसमें हमारे लिए कर्तवयका आदेश भी है प्रधानमंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है रामराज्या आने वाला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौतिका तापा रामराज नहीं कहुई वापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरतशृति नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ग्यानी सब कृतद्य नहीं कपट सयानी रामराज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने हैं कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तब आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परस्पर मत रहते है छोटे छोटे विवाद रहते है उसको लेकर लड़ाई करने की आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या ये बात बताई वो सामान्य नागरीक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिता से आचरन करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करुना शुचिता तपस उसका आज हमारे लिए युगानुकूल आचरन क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हम को ये जान कर आपस में समन वैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन वै रखकर व्यवार करना ये धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरन है करुना दूसरा कदम है उसका अचरन है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को राहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भे करता भी है ये सब समाज बांदाओं हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख्ध दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सिवा करे दोनों हाथों से कमाए अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सिवा और परोपकार के माध्यम से ये करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए सैयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छा है है और इसलिए अपने आपको सैयम में रखते है तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेगी कांधी जी कहते थे Earth is enough for everyone's need but it cannot satisfy everyone's greed तो लोब नहीं करना सायम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यतिकत तपस तो हम करेंगे, सामुहिक तपस क्या है? संगच्छद्वम, समवदद्वम, समवो मनावसी जानता हम साथ चलेंगे, बोलेंगे आपस में, उस में से एक सामति का समध निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने जैश को विश्व गुरु बनाएंगे ये तपस हम सब को करना है पासो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतगेका है मैं यहां बैठता हूँ तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी दी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी दी के नाते मैं ये अवदान स्विकार करता हूँ और उनी को अर्पन करता हूं, परंतु उनका ये व्रत, हमको आगे लेके जाना है, जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए, राम का उतार हुआ था, उस धर्मस्थापना को, अनुकूल स्थिति अपने आचरण में, अपने देश में उत्पन करना, प्रेणना देने के लिए, साथ साथ इस कर्तव्य की याद दिला कर, उसमें कृति प्रवन करने के लिए आये है, उनका आदेश सर पे लेके, हम यहां से जाए, सब लोग तो यहां आ नहीं सके, लेकिन वो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अभी इस इक्षण से, इस व्रत का पालन हम करेंगे, तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते, विश्व गुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा, इतनी ख्षमता हम सब की है, इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ, आप सब को धन्यवाद देता हूँ, और मेरे चार शब्द समाप्त करता हूँ, भारत के,